नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 16 जुलाई 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे CAATSA वेवियर के बारे में। बेसिकली पॉइंट ये है कि यूएसए के house of representative, lower house जो है यूएस कांग्रेस का, उसने अभी वोट किया है कि इंडिया को सैंक्शंस ना लगाए जाएं। इंडिया जो S-400 system purchase कर रहा है रशिया से, ठीक है, क्यों नहीं लगाए जा रहे इंडिया पे सैंक्शंस? क्योंकि इंडिया के लिए सबसे बड़ी चैलेंज है चाइना, और चाइना अपने आप में यूएसए के लिए बहुत बड़ी चैलेंज बन के निकल रहा है। तो इस तरीके से एक एक्ट है वहाँ का CAATSA, उस CAATSA एक्ट के अंडर में सैंक्शंस लगाने के प्रोविज़न किए हुए हैं। अगर कोई भी कंट्री रशिया से उसके डिफेंस इक्विपमेंट या कुछ भी परचेज़ करता है तो उस केस में, ठीक है, रशिया हो गया, नॉर्थ कोरिया हो गया, ईरान हो गया, इन कंट्रीज से, ठीक है। अब इंडिया ने देखो S-400 जो मिसाइल सिस्टम है, मिसाइल डिफेंस सिस्टम, उसका एक कंसाइनमेंट तो रिसीव कर लिया है। तो ऐसे में हमें ये था, हमारे लिए ये था कि यूएस CAATSA सैंक्शंस हमारे ऊपर लगा सकता है, कारण कि सेम ये S-400 missile defence system Turkey ने भी परचेज करने की बात की थी रशिया से, तो टर्की पे सैंक्शन लगा दिए थे यूएसए ने, तो इंडिया पर भी लगने के चांसेस हो गए थे। पर यहाँ पर यूएसए के कांग्रेस, जहाँ वो वहाँ की जो पार्लियामेंट, उसका lower house, house of representatives, उसने वॉइस वोट के साथ में एक अमेंडमेंट लेजिस्लेशन पास किया जिसमें कहा कि भाई इंडिया पे कोई सैंक्शंस नहीं लगाए जाएंगे। अब क्या है, इंडिया बिना किसी टेंशन के अब वहाँ की सेनेट का और देख लेता है क्या सीन रहता है जो अपर हाउस है। इससे क्या है कि इंडिया पे सैंक्शन ना लगने के पॉइंट ये बनते हैं कि S-400 जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो हम आसानी से रशिया से परचेज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो ये एक अपने आप में इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, ठीक है। और ये CAATSA का फुल फॉर्म यहाँ पर देख सकते हो, countering America's adversary through sanctions act, मतलब उन कंट्रीज़ के खिलाफ में सैंक्शंस लगाए जाते हैं जो यूएसए के दुश्मन देशों के साथ में ट्रेड किया करते हैं, ठीक है। तो ये था मेन मुद्दा। इसके अलावा S-400 की बात करें तो देखो ये जो का, CAATSA एक्ट है ये बेसिकली कब लाया गया था, 2014 में, जब रशिया ने यूक्रेन का जो क्रीमिया है उसको एनेक्स कर लिया था, ठीक है ना, तब तब ये CAATSA एक्ट लाया गया था रशिया पे सैंक्शंस लगाने के लिए। फिर इसमें ईरान, नॉर्थ कोरिया इनको ऐड और कर दिया, जो कि इस पर्टिकुलर न्यूज़ में बताया हुआ है नहीं वैसे भी। S-400 missile defence system की बात करें तो रशिया का ये most advance long range long range surface to air missile defence system है, ठीक है। तो ये हम परचेज़ कर रहे हैं रशिया से। तो यूएसए ने टर्की पे सैंक्शंस लगाए, ये तो ऑलरेडी मैं आपको बता ही चुका हूँ, वही चीज़ यहाँ पे आ रही है। फिर इसके बाद में जैसे ही ये house of representative of US Congress, उनकी तरफ से ये जो लेजिस्लेशन अमेंडमेंट पारित हुआ, उसके बाद में हमारी एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री के द्वारा स्टेटमेंट रिलीज़ किया गया कि हमने हम, हमने जो रशिया के साथ में एंगेजमेंट रखी थी इस S-400 के लिए, तो वो हमारी बिल्कुल इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है जो कि नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए हमने आगे बात की थी। क्योंकि पता तो पहले भी था भाई कि S-400 अगर हम परचेज़ करेंगे तो टर्की पे जिस तरीके से सैंक्शन लगे तो हमारे ऊपर भी लग सकते हैं, पर हमने ये चीज़ नहीं सोची, कारण कि हमें हमारी सिक्योरिटी के बारे में ज़्यादा सोचना ज़रूरी है, जिसमें चाइना सबसे बड़ी थ्रेट है हमारे लिए, ठीक है ना। आगे चल, अब S-400 के बारे में, CAATSA एक्ट के बारे में इनमें थोड़ी डिटेल और पढ़ना चाहो तो प्लीज़ पढ़ लेना इसके बारे में। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क से रिलेटेड। देखो 2022 में ये अभी 2022 का ये एडिशन रिलीज हुआ है, ठीक है। ये बेसिकली सातवां एडिशन है NIRF का। इसमें क्या चीज़ें निकल के आ रही हैं थोड़ा उस पर नज़र डालते हैं। तो एक पॉइंट तो ये निकल के आ रहा है। देखो वैसे तो ये Explained page पे पूरी डिटेल आएगी तब थोड़ा सा और अच्छे से समझ में आएगा। फिलहाल तो केवल मोटी मोटी चीज़ों पे ध्यान दिया हुआ है जो कि डेटा बेस्ड है ज़्यादातर। जैसे कि फ्राइडे को रिलीज़ हुई है, मतलब कल रिलीज़ हुई है, आ, मतलब कल रिलीज़ हुई है रिपोर्ट। इसमें बताया कि इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट्स की अगर बात करें तो छोड़ करके टॉप हंड्रेड जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनको छोड़ दो, बाकी बचे हुए जो इंस्टीट्यूट्स हैं ना, बोलो उनमें thirty nine, thirty two point nine percent ही ऐसी फैकल्टीज़ हैं, सॉरी thirty one point eight eight percent ही ऐसे फैकल्टीज़ हैं जिनके पास में डॉक्टरेट क्वालिफिकेशन मतलब पीएचडी किया हुआ है, ठीक है। बाकी लोग बोलो क्वालिफाइड ही नहीं है, पीएचडी उनके पास में ना होने के बावजूद भी वो इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ा रहे हैं। इसके अलावा thirty two point nine percent institutions ऐसे हैं जब AICTE का एक नॉर्म है जिसमें हर 20 स्टूडेंट्स पर एक टीचर का होना ज़रूरी है, बोलो वो नॉर्म ही फुलफिल नहीं करते, मतलब नंबर ऑफ़ टीचर्स कम है और दूसरा पीएचडी होल्डर जितने टीचर्स होने चाहिए वो भी कम है अगर हम टॉप हंड्रेड इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस के अलावा दूसरे इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस की बात करें। अभी जो रैंकिंग दी गई है इसमें इंजीनियरिंग में तो देखो फर्स्ट रैंक आईआईटी मद्रास की है, फिर दिल्ली की है, आईआईटी जी है ना सारी। रिसर्च की बात करें तो आईआईएससी बेंगलुरु, आईआईटी मद्रास, दिल्ली, बॉम्बे, कानपुर, ठीक है, तीन तीन याद रख लेना टॉप की। मैनेजमेंट की बात करो तो आईआईएम अहमदाबाद है, फिर बेंगलुरु, फिर कलकत्ता, फिर दिल्ली। इसके अलावा मेडिकल की बात करो तो एम्स दिल्ली है, फिर पीजीआई एमईआर चंडीगढ़ है, फिर वेल्लोर है क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज, फिर N I M N I M H A N S, ठीक है, निमहंस, ये बेंगलुरु है, फिर वाराणसी की बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है। और इसके अलावा देखा जाए और ओवरऑल देखा जाए तो इंस्टीट्यूशंस की क्या परफॉर्मेंस किस में रही, किस हिसाब से इंजीनियरिंग में क्या रहा क्या नहीं, ये डेटा इतना काम का है नहीं। हम एक बार Explained page का वेट करेंगे, पता नहीं आधे मन से न्यूज़ प्रिंट किया गया है, समझ ही नहीं आ रहा, ठीक है, आगे चलते हैं। या फिर थोड़ा सा आप एक काम करो, इस NIRF।
ये जो रैंकिंग रिलीज हुई है ना, इसके बारे में थोड़ा सा आप खुद से वर्कआउट कर लेना, कोई अच्छी सी वेबसाइट या तो दृष्टि वाला जल्दी डाल देता है, दृष्टि वाले पे चेक कर लेना, वो वेबसाइट अच्छे से एकदम जो अपनी एग्ज़ाम की डिमांड होती है ना उसके हिसाब से टॉपिक को एक्सप्लेन करता है, तो थोड़ा सा वहाँ पे देख लेना। N I R F twenty twenty two report for U P S C, तो ऊपर लिंक मिल जाएगा, या तो इनसाइट्स IAS का या दृष्टि का, दोनों में से बढ़िया वेबसाइट जो आपको लगे उस पर देख लेना वो कंटेंट। न्यूज़ देख लेना कि आज ही की अपडेटेड हो, है ना। आज डेट होगी 16 जुलाई, तो 16 जुलाई वहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा अपडेटेड ऑन दिस डेट, तो उस हिसाब से देख लेना। ओके, आगे चलते हैं। आज फिर से HPV Vaccine से रिलेटेड है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस वैक्सीन से रिलेटेड, जो कि Cervical cancer से बचाता है, ठीक है ना। तो देख लो, इसमें कुछ स्टार्ट्स हैं, स्टैटिस्टिक्स है, डेटा काम आ सकता है हमारे लिए, जो कि हमने पहले भी लिख लिया है। अगर लिखा हुआ है तो प्लीज़ मत लिखना दोबारा, और नहीं लिखा हुआ है तो आप लिख लेना, ठीक है। देखा जाए तो 2020 में, 2020 के साल में Cervical cancer से इन्फेक्टेड लगभग 6 लाख औरतें मिली, नंबर वन। नंबर टू, 3.4 लाख वुमेन की डेथ होती है वर्ल्ड वाइड अगर हम बात करें Cervical cancer से हर साल। 90%, 3.4 लाख में से 90% केसेस कहाँ से आते हैं? Low and middle income countries से, ठीक है। Cervical cancer की बात करें India की, तो India में लगभग सवा दो लाख केसेस आते हैं, ठीक है, जिनमें से 67,000 डेथ्स हो जाती हैं हर साल। तो ये ग्लोबल डेटा है, ये नेशनल डेटा है, दोनों काम में आ सकते हैं। इसके आगे HPV, human papilloma virus, ये देखो मेन कॉज होता है, ये मेन कारण है Cervical cancer का। Cervical cancer बेसिकली जो सर्विक्स होता है, ठीक है, ये बेसिकली जैसे ओपनिंग ऑफ यूट्रस होता है ना, उसी वहाँ पर ये इन्फेक्शन क्रिएट करता है। HPV वैसे तो बहुत ही कॉमन वायरस है, बट इसमें HPV 16 और HPV 18 ये दो ऐसे स्ट्रेन्स हैं जो कि Cervical cancer के मेन कारण है। लगभग निन्यानवे percent Cervical cancer HPV 16 और 18 की वजह से होते हैं। ओके, इसके अलावा देखा जाए तो बचा बचाव क्या है इसका बीमारी का, तो देखो स्क्रीनिंग कि थोड़ा सिम्टम्स आए या नहीं आए, हर दो तीन दो तीन साल में टेस्ट कराते रहना चाहिए जिससे पता पड़ जाए। वैक्सीनेशन एक ऑप्शन है, बट वैक्सीनेशन आप देखा जाए वैसे आइडियली वैसे तो 26 साल तक लग सकता है, ठीक है, इसका मतलब HPV Vaccine जो है, पर अगर आइडियली देखा जाए तो 15 साल से पहले पहले वैक्सीन लग जाना चाहिए, 15 साल की उम्र तक। कारण क्या है कि जब एक फीमेल सेक्सुअली एक्टिवेट हो जाती है, एक्टिव हो जाती है, ठीक है, तो उसके बाद में फिर इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तब फिर वैक्सीन काम नहीं करता। तो ऐसा प्रिज्यूम्ड है कि 11 साल तक या 11 साल, 12 साल या 15 साल ज़्यादा से ज़्यादा, 16 साल की उम्र तक तो जाना ही नहीं, बोलो 15 साल की उम्र हो जाए तब तक वैक्सीन आप लगवा लो। इससे क्या होगा कि बॉडी में इम्यूनिटी डेवलप हो पाएगी और फिर नेचुरल इन्फेक्शन जब होगा तब फिर वो बचाव कर देगी वो इम्यूनिटी बॉडी में डेवलप, ठीक है। तो अभी तो देखा जाए तो एक तो सर्वारिक्स करके है और एक है गार्डासिल, ये दो वैक्सीन चल रहे हैं, ठीक है। और अभी India ने भी अपनी तरफ से सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India ने सर्वावैक करके अपना वैक्सीन तैयार कर दिया है। तो अभी फ़िलहाल इतनी न्यूज़ इसीलिए है क्योंकि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India ने indigenously developed HPV vaccine develop कर लिया है, जो कि अफोर्डेबल होगा, क्योंकि अभी तो लगभग पच्चीस सौ तैंतीस सौ रुपये पर डोज के लगते हैं, जो कि बहुत महंगा पड़ता है। ये जो HPV वायरस का इन्फेक्शन होता है ना, इसके कारण क्या क्या हैं वो थोड़ा हम देख सकते हैं। एक तो मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स, ये एक तो HPV इन्फेक्शन तो हो ही सकता है किसी भी वजह से, इसमें भी मेन जो कॉज होते हैं वो मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स, मतलब सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम पे ट्रांसमिशन होता है HPV वायरस का। दूसरा पुअर हाइजीन, अगर क्लीनिंग प्रॉपर नहीं रखी जाए तो हो जाती है प्रॉब्लम, या फिर स्मोकिंग भी थोड़ा सा प्रॉब्लम को थोड़ा बढ़ा देती है, बिगाड़ देती है परिस्थिति को, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ये और पॉइंट आप याद रख सकते हो। ओके, बचाए जाने का तरीका, पहली चीज़ तो इंजेक्शन है, वैक्सीनेशन है। दूसरा तरीका टाइम टू टाइम इसकी स्क्रीनिंग करवा दी जाए और उसका फिर बाद में ट्रीटमेंट लिया जाए, राइट। और ज़्यादातर तो वैक्सीन तब लिया जाता है टीन एज में जब एंटर हो लड़की, उससे पहले पहले, क्योंकि टीन एज के बाद में फिर सेक्सुअली एक्टिव हो जाती है बॉडी, तो उसके बाद में इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो उसके पहले ही अगर वैक्सीन ले ली जाए तो फिर उससे बचाव होने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो वैसे तो HPV इन्फेक्शन नॉर्मली लड़कियों में देखने को मिलता है, फीमेल्स में देखने को मिलता है, पर वही चीज़ है कि जो HPV का वेरिएंट 16 और 18 है वो सबसे ज़्यादा इम्पैक्टफुल होता है, उसकी वजह से कैंसर हो जाता है, फिर उसकी वजह से डेथ के कारण भी कई बार बन जाता है। हमें क्यों कंसर्न रहने की ज़रूरत है? क्योंकि दुनिया में जितनी डेथ्स Cervical cancer की वजह से, कैंसर की वजह से होती है, उसका वन फोर्थ तो अकेला India में होती है, इसलिए हमें थोड़ा सा इसके बारे में अलर्ट रहने की ज़रूरत है, ठीक है। इसके अलावा अगर फीमेल्स में कैंसर का कारण जो है डेथ के, मतलब कैंसर की वजह से जो डेथ्स होती हैं, उसमें नंबर वन तो है ब्रेस्ट कैंसर और दूसरे नंबर पे आता है Cervical cancer. ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए बनता है। वैक्सीन कब तक लिया जा सकता है बता ही दिया, और वैसे तो 26 साल की उम्र तक लिया जा सकता है। मान लो कि सेक्सुअली एक्टिवेट कोई फीमेल है, राइट, तो उसके इन्फेक्शन अगर HPV वायरस का किसी एक वेरिएंट का हो गया तो भी अगर उसके HPV वैक्सीन लग जाता है 26 साल तक की उम्र तक भी, तो बाकी दूसरे वेरिएंट है उनसे कम से कम बचाव हो सकता है, ठीक है। तो 26 साल तक की उम्र मैक्सिमम बताई जा रही है, बाकी एवरेज आइडियल क्या है, 11 12 या ज़्यादा से ज़्यादा 16 साल की उम्र से पहले पहले, अप टू है ही है ना, ये ध्यान रखना थोड़ा।
इसके अलावा जो स्क्रीनिंग कराते हैं उसके लिए जो मेथड यूज होता है उसको बोलते हैं पैप स्मीयर। पैप स्मीयर में बोले एक ब्रश यूज़ की जाती है जो कि सर्विक्स यूट्रस से वो सैंपल कलेक्ट किए जाते हैं, फिर उन सेल्स को माइक्रोस्कोप में ऑब्जर्व किया जाता है। बोले एग्जैक्टली ऐसा ही कुछ अभी भी होता ही है पैप स्कैन ही, पैप स्मीयर। तो उसमें बोला सेल्स के चेकिंग की जाती है कि हाँ भाई इन्फेक्शन है कि नहीं है, है तो क्या लेवल पे है। और वैसे देखा जाए तो जब सेक्सुअली एक्टिवेट हो जाती है लड़की या फीमेल, राइट, तो उनको हर पाँच साल में अपनी स्क्रीनिंग करवा लेनी चाहिए पैंसठ साल की उम्र तक, जिससे कि वो टाइम टू टाइम अपनी इन स्क्रीनिंग की वजह से बच सकें, ठीक है, अगर उनके एचपीवी वायरस का इन्फेक्शन होता है तो, राइट। इसके अलावा गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से पहले से ही एक स्क्रीनिंग मॉड्यूल स्टार्ट कर रखा है, जिसमें ओरल कैविटी जैसे अपना गला है उसका उसका चेकअप, ब्रेस्ट और उसके अलावा सर्विक्स, इन तीनों की टेस्टिंग टाइम टू टाइम करवाने के लिए अरेंजमेंट कर रखे हैं। कहाँ पे? जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हैं, ठीक है, जैसे C H C, P H C ये होते हैं, यहाँ पर फैसिलिटी ऑलरेडी अवेलेबल है। बट वही चीज़ है, अवेयरनेस बहुत कम है। वैसे बोलने को तो एक्सपर्ट्स यूँ भी बोल रहे हैं कि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में इसको ऐड कर देना चाहिए। गवर्नमेंट ने ट्राई भी किया था, पर वही चीज़ है कि कुछ गुजरात और आंध्र प्रदेश में ऐसे इंसिडेंट आ गए थे जहाँ पर लड़कियों की डेथ हो गई थी, इसलिए फिर बाद में रोक दिया गया था इस वैक्सीन को। अब क्या है, इंडिजीनस प्रोड्यूस्ड जो ये वैक्सीन होगा तो ये एक सस्ता भी पड़ेगा, और जिस तरीके की वैक्सीनेशन ड्राइव अभी कोरोना के लिए चली है तो कोरोना भी एक प्लस पॉइंट तो देगा ही ना डेफिनेटली कि हाँ भाई आपको हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू सोचना है तो prevention is better than cure. तो वैक्सीनेशन इसीलिए तो लिया कि एक बार हम खुद इन्फेक्ट हो जाएं जानबूझ के, जिससे कि हमारी बॉडी में बॉडी की ट्रेनिंग हो जाए, फिर नेचुरली जब कभी इन्फेक्शन हो तो हमारी बॉडी उसको डील कर सके, ठीक है। इकोनॉमी पेज पे अगर नज़र डालें तो देखो जी ट्वेंटी फाइनेंस ऑफिशियल्स की मीटिंग हुई बाली, दैट मीन्स इंडोनेशिया में। तो वहाँ पर हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने सीधा कहा कि India तैयार है कि हम हमारे पास में जो ऑफिशियल स्टॉक में जो गेहूं पड़ा है वो हम एक्सपोर्ट कर दें, but W T O norms हैं वो अलाउ नहीं करते, ठीक है। अब डब्ल्यू टी ओ नॉर्म्स क्या कहते हैं वो थोड़ा सा हमें नज़र डालने की ज़रूरत है। डब्ल्यू टी ओ रोल रूल जो है वो सीधा ये कहते हैं कि अगर गवर्नमेंट ने फिक्स प्राइस, जैसे हम एम एस पी की बात करते हैं, है ना, तो उस पर अगर गवर्नमेंट ने प्रोक्योरमेंट किया है और फिर गवर्नमेंट उसको एक्सपोर्ट करना चाहे तो डब्ल्यू टी ओ उसको अलाउ नहीं करेगा। जबकि अगर वही प्रोक्योरमेंट, खरीदारी गवर्नमेंट ने मार्केट रेट्स पे की है, मार्केट रेट का मतलब कि उस टाइम पर डिमांड सप्लाई के हिसाब से भाव क्या चल रहे थे मार्केट के, क्योंकि एमएसपी तो आपको पता है फिक्स कर देती है गवर्नमेंट पहले ही, सोइंग से पहले ही फिक्स कर दी जाती है। जैसे खरीफ सीजन की बात करें तो खरीफ का अनाउंसमेंट पहले ही जून के फर्स्ट वीक जून और लगभग मई लास्ट वीक में अनाउंस कर दिया था कि हाँ जी खरीफ सीज़न की जिसकी हार्वेस्टिंग सितंबर अक्टूबर 2022 में होगी उसकी ये रेट रखेंगे, बाजरा इतने भाव में ख़रीदेंगे हम, जो सॉरी जो क्या बाजरा हो गया और चावल हो गया, इस तरीके से। तो वो अनाउंसमेंट पहले ही कर दी जाती है, फिक्स रेट कर दी जाती है। अब वो मार्केट रेट चाहे कुछ भी चले, बट गवर्नमेंट तो उसी फिक्स रेट पे खरीदेगी। इससे क्या हो रहा है कि गवर्नमेंट ने जो एमएसपी डिक्लेयर की है उससे फार्मर्स को फ़ायदा होता है, फार्मर्स की सिक्योरिटी हो गई। अब यहाँ पर मार्केट फोर्स ओपनली काम नहीं कर पाया, गवर्नमेंट का इंटरवेंशन हो गया। जबकि डब्ल्यूटीओ नॉर्म्स क्या कहते हैं कि इंटरनेशनल मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई के जो प्रिंसिपल्स हैं उनके बेसिस पे आप प्राइस ड्राइव करोगे और फिर आप अपनी जो भी है, जो भी चीज़ आप बेचना चाहते हो, खरीदना चाहते हो, वो चल जाएगा। तो बोले यहाँ पर गवर्नमेंट ने जो प्रोक्योरमेंट किया है वो फिक्स प्राइस पे किया है, जो कि डब्ल्यूटीओ नॉर्म्स अलाउ नहीं करते, क्योंकि इसमें गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, फार्मर्स को डायरेक्ट पैसा दे दिया। बोले ये चीज़ इस तरीके की बजाय कुछ और तरीके से फार्मर्स को बेनिफिट दिया जाए, जैसे रिसर्च एंड डेवलपमेंट में या फिर इरिगेशन फैसिलिटी डेवलप करके, तो उसको तो डब्ल्यूटीओ अलाउ करता है, पर डायरेक्ट अगर पैसे की सपोर्ट दी जाती है ना तो फिर डब्ल्यूटीओ प्रॉब्लम क्रिएट करता है। अब आपके लिए बड़ा टास्क है, डब्ल्यूटीओ के द्वारा कौन कौन सी सब्सिडीज़ को अलाउ किया जाता है, कौन कौन से को नहीं किया जाता है, डब्ल्यूटीओ के बारे में पूरा सिस्टम एक बार पढ़ोगे एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना, जिसमें ग्रीन, एम्बर ये सब्सिडीज़ होती हैं, उनके बारे में अच्छे से देखोगे आप, ठीक है। आगे चलते हैं। बस आज और कुछ खास न्यूज़ मुझे मिली नहीं है ज़्यादा, ठीक है। Thank you very much for watching this video.